बांगलादेशी खिलाडी शाकिबल हसन हमेशा किसी न किसी विवादों की वज़े से सुर्खियों में बने रहते हैं कभी फैन को थपड मार देते हैं, कभी स्टम उठाकर जमीर पर पटक देते हैं, कभी अमपायर से अबधरता करते हैं और इस तरह की तमाम चीजे वो करते रहते हैं और सोशल मीडिया पर ट्रोल भी होते हैं तारीफ तो कोई करता नहीं है अब इसी बीच सोशल मीडिया पर एक वीडियो वाइरल हो रहा है जहां शाकीबल हसन एक फैन को सिर्फ सेलफी लेने के पूछने के लिए गला पकड़ लेते हैं उसका फोन चीनने की कोशिश करते हैं यहां तक कि उसको थपड मारने का इशारा भी करते हैं अगर खिलाडी बड़ा है तो फिर क्या कहने और इस वक्त बांगलादेश में सबसे बड़े खिलाडी के रूप में शाकीबल हसन है और इसी लिए फैन उनकी सेलफी लेने के लिए कोशिश करते हैं और पागल रहते हैं अब इसी बीच एक वीडियो वाइरल हो रहा है जहां पर शाकीबल हसन किसी सहकर्मी के साथ एक मैदान पर खड़े हैं इसी बीच एक फैन आता है और वो सेलफी लेने के लिए अपना मोबाइल उठाता है तो शाकीबल हसन पहले तो उसको धक्का देते हैं आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरह शाकीब उसको मारने की कोशिश करते हैं उसका गला पकड़ लेते हैं यहां तक कि उसका फोन छिनने की भी कोशिश की जाती है अब ये वीडियो सामने आने के बाद सोशल मीडिया पर जम कर शाकेबल हसन की थूतू हो रही है और बांगलादेश के इस खिलाडी को वैसे भी ट्रोल किया जाता है एक्शुली में शाकेबल हसन किसी इंटरनेशनल मैच में ऐसा नहीं करते हैं और ना ही इंटरनेशनल मैच में लड़ाई करते हैं ये वो करते हैं जब वो अपने देश में होते हैं इससे पहले जब एक रैली में थे तो एक फैन को उन्होंने चाटा जड़ दिया इसके अलावा बांगलादेश में जब मुकाबला हो रहा था अमपायर ने उनके हिसाब से फैसला नहीं दिया तो उन्होंने स्टम उखाड कर पटक दिये थे उसके बाद उस अमपायर में सन्यास ले लिया बोला कि मैं अब अमपायरिंग नहीं करूंगा तो इस तरह के क्रते शाकिबल हसन करते रहते हैं और एक इंटरनेशनल खिलाडी को ये सब शोभा नहीं देता है पर उनके फैंस को ये पसंद आता है तभी तो इतनी हिम्मत है कि हर बार शाकिबल हसन ये सब कर पाते हैं इसके अलावा शाकिबल हसन ने कहा है कि शायद वो T20 विशुकप के बाद बांगलादेश के लिए खेलना छोड़ देंगे और सन्यात ले लेंगे और हो सकता है कि चैंपेंस ट्रॉफी के बाद इंटरनेशनल क्रिकेट को अलविदा कह दे आपकी क्या राय है शाकिबल हसन के इस व्यवहार को लेकि हमें कॉमेंट करके बताईए तब तक के लिए देखते रहे वरिड़ हिंदी